नमस्कार, मैं हूं विनीत त्रिपाठी और आप देख रहे हैं नवभारत टाइम्स डॉट कॉम। देश में कोरोना का संक्रमण लगातार बहुत तेज़ी के साथ में आगे बढ़ रहा है। इसके लिए अब खुद पीएम मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ने मोर्चा संभाल लिया है। कल से यानी शनिवार से मीटिंग का लंबा दौर शुरू हो गया है। लगभग छियानवे घंटे में अड़तीस मीटिंग में आगे की रणनीति तय होने वाली है। कल पीएम मोदी ने कैबिनेट के अपने साथियों के साथ में एक मीटिंग की, जिसमें उन्होंने इस बात में चर्चा की कि देश में कोरोना का जो संक्रमण तेज़ी से फैलता जा रहा है, इसको कैसे काबू में किया जाए, क्योंकि हम पिछले दिनों देख रहे हैं अनलॉक होने की वजह से, पाबंदियां हटने की वजह से देश के तमाम हिस्सों में जो आबादी है वो सड़कों पर है, सोशल डिस्टेंसिंग का भी पालन नहीं हो रहा। वहीं अगर हम राजधानी दिल्ली की बात करते हैं तो दिल्ली में भी यही हाल देखने को मिल रहा है और दिल्ली के हालात तो और भी ज़्यादा बुरे हो गए हैं। यहाँ पे हर रोज़ हज़ार पंद्रह सौ से लेकर दो हज़ार मरीज तक सामने आ रहे हैं। आलम यह है कि दिल्ली के जो अस्पताल हैं वहाँ पे बिस्तर नहीं बचे हैं। इसके लिए अब वहाँ के नर्सिंग होम को दिल्ली सरकार ने आदेश जारी किया कि अब उन नर्सिंग होम को कोविड सेंटर बनाया जाएगा। फिलहाल ये बात तो राजधानी दिल्ली की है, लेकिन केंद्र सरकार इसके लिए क्या कर रही है, उसके लिए एक बैठक का लंबा दौर चलने वाला है, जिसका नेतृत्व खुद पीएम मोदी और गृह मंत्री अमित शाह कर रहे हैं। आज यानी रविवार को अमित शाह इसकी एक बैठक करने वाले हैं। दिल्ली के लिए स्पेशली ये बैठक होगी, जिसमें से अरविंद केजरीवाल, उपराज्यपाल अनिल बैजल और एम्स के डायरेक्टर डॉक्टर रणदीप गुलेरिया समेत तमाम वो अधिकारी शामिल होंगे इस बैठक में, जो कि आगे की रूपरेखा तय करेंगे। और ये इस बात की भी चिंता वहाँ पे की जाएगी कि दिल्ली में जिस प्रकार से कोरोना का संक्रमण फैला है, इसको कैसे काबू में किया जाए। एक मीटिंग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बाकी सब स्टेट के साथ और केंद्र शासित प्रदेशों के साथ भी करने हैं। इसके लेकर दो अलग-अलग दिन डिसाइड किए गए हैं। एक ही दिन ये संभव नहीं है कि हर राज्य के सीएम से आ, आ, मीटिंग की जा सके, तो इसके लिए 16 और 17 जून दो तारीख रखी गई हैं, जिसमें अलग-अलग एक दिन 21 राज्य और बाकी बचे हुए अगले दिन यानी 17 जून को इन राज्यों में बैठक होगी। पीएम मोदी खुद इस बैठक की समीक्षा करेंगे और आगे की रणनीति बनाएंगे। आप देख रहे हैं कोरोना के हालात देश में इस समय बहुत बद से बदतर हैं, लगातार आंकड़े बढ़ते जा रहे हैं। हर दिन अगर पूरे भारत की बात करें तो 10 से ग्यारह हजार मरीज सामने आ रहा है। हालांकि इसी बीच सुकून की खबर एक ये है कि हमारा रिकवरी रेट भी 49.9 लगभग 50 फीसदी हो गया है, यानी कि अब इस समय जितने लोग बीमार हैं उससे ज़्यादा मरीज ठीक हो गए हैं, लेकिन उसके साथ-साथ संक्रमण का बढ़ना ये खतरे की घंटी है। इसको लेकर क्या आगे की रणनीति बनती है, पीएम मोदी की जो बैठकें हो रही हैं या फिर जो अरविंद केजरीवाल के साथ में गृह मंत्री जो बैठक लेने वाले हैं, उस पर क्या निष्कर्ष निकलता है, ये आने वाले वक्त में देखना पड़ेगा। जब ये सब मीटिंग हो जाएंगी और इनका कंक्लूज़न, इनका सारांश हमारे सामने आएगा तो हम उसको आपको सबसे जल्दी आप तक पहुंचाएंगे।